हम लोग बहुत दिन से कहीं गुमने नहीं गया थे तो आज हम लोग गुमने आये हैं मत कुदीब क्या हुआ है अरे यहां पे बहुत सारे गोबर है ना बेटों के पैर में बशाद की पानी से यहां पूरा पानी भरा हुआ है आप लोगो को दिखाती है हुआ हो चहां हुआ है यहां परना बहुत सारे बच्चे लोग ऐसे बना कर बेशते हैं पता नहीं यह क्या है और मेरे किस यूज में आएगा पर यह बार-बार देदी ले लिजे बोल रहा था तो मैं सोची ले लेती हूं क्योंकि बाकी बच्चे तो ऐसे ही पैसा मंगते हैं और यह तो विचार इत तो मैंने भी सोचा कि यहाँ पास में एक सौप है, वहाँ से मैगी लेके आती हूँ और फिर बनाते हैं हम लोग और फिर हमारे पास कुछ भी नहीं था, तो मैं इन लोगों के पास माचिस मांगने के लिए गई थी और फिर हम लोग लकडी का भी जुगार कर रहे थे, और हम मैगी बनाने के तयारी में लग गये थे मुझे भी काम करना पड़ रहे हैं, पापा ना ममा को चैलेंज किये हैं कि मैगी आप कैसे बनाओगे तो मैं ममा की हेल्प कर रहा हूँ लकडी खूजने में देखते हैं अब कैसे बनाएंगे हम लोग मैगी झाले मा उनका टाइबन찮ा मैं मला काम कैसे खूए रहा हूँ सकतर रहा हूँ झाले माज उनका टाहा हूँ कर्वे लोग दोका मैं लगा हूँ आमंए मैं को का मैं तो क्योत माज़ है हुआ हैं यूए दो से नूए हैं हमारा टेस्टी टेस्टी मैगी बन कर तयार है हम दुसरे से माचे समांग के लकडी खुज के हम लोगों ने मैगी बनाया बहुत ज़्यादर टेस्टी बना हुआ था और बनाने में शिवांस के पापा भी मेरा हैल्प की हमारे पास खाने के लिए चम्मज भी नहीं था तो हम लोग लकडी का चॉपी स्टिक बनाये थे जिससे हम लोग मैगी खा रहे थे सच बताओ ना बहुत मजाया इस पिकनिक में तो क्योंकि यह अनप्लानिंग था आई होप आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा बाई बाई साम हो चुकी है अब हम चले घर पंके काका बेटी काका बेटी काका बेटी काल चाना प्याप बेटी काना झाल झाल